हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega india में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Bihar daroga mains का Practice set नंबर सेवन। एक से छह तक के प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी अपलोडेड है, आप जाके वीडियो के प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। साथ ही साथ आप लोगों को एक चीज़ और मैं बता दूं, बहुत सारे लोगों का क्यूरीज था कि डेली प्रैक्टिस सेट आएगा या नहीं आएगा। तो हाँ, डेली प्रैक्टिस सेट आएगा। सुबह आपको मॉर्निंग में टिल टेन ए एम तक आप लोगों को सेट प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। उसके बाद से फिर आपके पास पूरा दिन का टाइम होगा, आप कभी भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। और उसके बाद फिर आप आंसर मैच करके मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं या आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है वो ये कह रहा है कि भारत पर मुसलमानों ने सर्वप्रथम हमला किसके नेतृत्व में किया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Mohammad bin Qasim के नेतृत्व में किया था। और सबसे पहले मोहम्मद बिन कासिम ने सात सौ बारह ईस्वी में सिंध पर आक्रमण किया था। ठीक है, अगर हम बात मोहम्मद बिन कासिम की करते हैं तो मोहम्मद बिन कासिम से एक चीज याद रखिएगा कि मोहम्मद बिन कासिम जो था वो प्रथम मुस्लिम शासक था जिसने सर्वप्रथम हिंदुओं पर जजिया कर लगाया था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा question number second. Question number second कह रहा है कि सम्राट अकबर द्वारा निम्न में से किसको जड़ी कलम की उपाधि प्रदान की गई थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा मोहम्मद हुसैन, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगर हम अब्दुल असमद की बात करते हैं तो इसको अकबर के द्वारा सीरी कलम की उपाधि प्रदान की गई थी। क्या किया गया था? सीरी कलम के द्वारा उपाधि प्रदान किया गया था। ये था कौन? ये अकबर का दरबारी चित्रकार था। ठीक है, कौन था? दरबारी चित्रकार था। क्लियर है, चलिए अगला क्वेश्चन हमारा question number third. Question number third कह रहा है कि सिराजुद्दौला को धोखा देकर किसने क्लाइव को जिताया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा मीर जाफर, यानी ऑप्शन नंबर बी। देखिए अगर हम बात करते हैं सिराजुद्दौला का, तो सिराजुद्दौला कौन था? बंगाल का नवाब था, मतलब जो अलीवर्दी खां था बंगाल का नवाब स्टार्टिंग में, उसका ये नाती था सिराजुद्दौला। ठीक है, अगर और अलीवर्दी खां की जब मृत्यु हो गई थी तो उसके बाद उसके बाद जो सिराजुद्दौला था वो बंगाल का नवाब बन गया था। और सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के बीच सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में पलासी का लड़ाई हुआ था, पलासी पलासी का युद्ध हुआ था, जिसमें जो था वो सिराजुद्दौला का जो ये सेनापति था मीर जाफर, यही बगावत कर दिया था और अंग्रेज के क्लाइव का साथ दे दिया था। ठीक है, क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number four. Question number four कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक काकतीय राज में अति महत्वपूर्ण समुद्र पतन था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मोटूपल्ली। ठीक है, ये जो था ये मोटूपल्ली है कहाँ? ये आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में स्थित एक व्यापारिक समुद्री पतन था। ठीक है, अगर हम बात काकतीय वंश की करते हैं तो काकतीय राजवंश का जो संस्थापक था उसका नाम था बीटा प्रथम। क्या नाम था? बीटा प्रथम। क्लियर है, चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number five. Question number five कह रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता डेरा इस्माइल खान पूरा स्थल किस क्षेत्र से संबंधित है। तो ये किससे संबंधित है? पाकिस्तान के पश्चिमी प्रांत से, यानी पश्चिमी पंजाब से संबंधित है।
अगर हम बात सिंधु घाटी सभ्यता की करते हैं तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो विस्तार क्षेत्र है वो कौन कहाँ कहाँ है? भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में है, ठीक है, मतलब था। अब अगला क्वेश्चन है हमारा question number six. Question number six कह रहा है कि बलपूर्वक कन्या का अपहरण करके उसके साथ विवाह करना वैदिक काल में क्या कहलाता था? तो वो वैदिक, अगर आप किसी कन्या से बलपूर्वक शादी करते हैं तो वो वैदिक काल में राक्षस विवाह कहलाता था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो सही आंसर हो जाएगा। अगर हम वैदिक काल की बात करते हैं तो वैदिक काल आप लोगों को पता ही होगा कि वैदिक काल को दो भागों में विभक्त किया गया है। पहला है ऋग्वैदिक काल और दूसरा है उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल का टाइम था पंद्रह सौ से लेकर एक हजार बीसी तक और उत्तर वैदिक काल का टाइम था एक हजार बीसी से छह सौ बीसी तक। अगर हम बात उत्तर वैदिक काल की करते हैं तो उत्तर वैदिक काल में आठ प्रकार के विवाह का प्रचलन था, ठीक है। आठ विवाह के प्रचलन का, आठ प्रकार के विवाह का प्रचलन था, जिसमें कि अगर लड़की को खरीदकर शादी किया जाता था तो उसको असुर विवाह कहा जाता था, अगर लड़की को गुमराह करके शादी किया जाता था तो उसको पैचास विवाह कहा जाता था। ये सारे टाइप के आठ तरह के विवाह थे उत्तर वैदिक काल में। अब अगला क्वेश्चन है हमारा question number seven. Question number seven कह रहा है कि वैदिक काल में गृहस्थ आश्रम में तीन ऋण में कौन ऋण शामिल नहीं था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा मातृ ऋण। मातृ ऋण शामिल नहीं था। देखिए वैदिक काल की अगर हम बात करते हैं तो वैदिक काल में किसी भी गृहस्थ को तीन ऋणों का पालन करना पड़ता था। पहला था देव ऋण, दूसरा था गुरु ऋण और तीसरा था प्रीति ऋण। देखिए देव ऋण क्या था? देव ऋण ये कहता था कि मनुष्य के भाग निर्धारण में देवताओं की भूमिका होती है, इसलिए उसे यज्ञ करके देव ऋण से मुक्ति पाया जा सकता है। दूसरा था प्रीति ऋण। प्रीति ऋण यह है कि माता पिता ने अगर आपको जन्म दिया है तो आप भी अपना विवाह करके आगे संतान की प्राप्ति करें, पुत्र की प्राप्ति करें और प्रीति ऋण को पूरा करें। फिर था तीसरा गुरु ऋण। गुरु ऋण की अगर बात करते हैं तो गुरु ऋण में था कि जो आप गुरु, जो कि आपने गुरुजन से शिक्षा लिया है, मतलब विद्या अध्ययन किया है, उसके लिए उनको दान देना क्या था? गुरु ऋण था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है कि इनमें से किस क्षेत्र से संबंधित सुधार में राजा राम मोहन राय ने योगदान नहीं दिया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जाति प्रथा। उन्होंने जाति प्रथा से संबंधित वाले चीज में किसी भी संबंधित सुधार में उन्होंने अपना योगदान नहीं दिया था। बाद बाकी सती प्रथा विवाह, सती प्रथा, बाल विवाह और बहुपत्नी विवाह, ये तीनों में वो अपना योगदान दिए थे। एक चीज याद रखिएगा कि राजा राम मोहन राय ने अठारह सौ उनतीस ईस्वी में लॉर्ड विलियम बेंटिक की सहायता से, ठीक है, किसकी? लॉर्ड विलियम बेंटिक की सहायता से धारा सत्रह के अंतर्गत सती प्रथा को गैरकानूनी घोषित करवाया था, ठीक है। राजा राम मोहन राय से एक और चीज याद रखिएगा कि इन्होंने अठारह सौ अट्ठाईस में ब्रह्म समाज की स्थापना किया था, ठीक है। और यही जो ब्रह्म समाज था, देखिए समझिए, अठारह सौ अट्ठाईस में ब्रह्म समाज की स्थापना किए थे राजा राम मोहन राय ने, और ये जो ब्रह्म समाज था इसी के विरोध में एक नाम याद रखिएगा, राधाकांत देव। यही ब्रह्म समाज के विद्रोह में राधाकांत जो देव थे उन्होंने धर्म सभा का स्थापना किया था। किसका किया था? धर्म सभा का स्थापना किया था। और ये जो धर्म था, धर्म सभा था, ये सती प्रथा का समर्थन करता था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन है हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है कि मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा सर सैयद अहमद खान, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना हुई कब थी? अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई थी। फिर इसको क्या हो गया था, उन्नीस सौ बीस ईस्वी में मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज को ही अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के रूप में बदल दिया गया है। ठीक है, तो अभी ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है जो उत्तर प्रदेश में एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी के रूप में अभी भी है। तो ये पहले मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज ही था जिसका गठन अठारह सौ पचहत्तर में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है कि किसने आईसीएस में भर्ती होने के लिए, आईसीएस का मतलब सिविल सेवा परीक्षा में भर्ती होने के लिए आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर उन्नीस वर्ष कर दी थी। तो इसका जो सही आंसर है वो है लॉर्ड लिटन, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। लॉर्ड लिटन की अगर हम बात करते हैं तो लॉर्ड लिटन का कार्यकाल कब से कब था? अठारह सौ छिहत्तर से लेकर अठारह सौ अस्सी तक लॉर्ड लिटन का कार्यकाल था। ठीक है, और लॉर्ड लिटन से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा कि इन्होंने अठारह सौ अठहत्तर में लॉर्ड लिटन के द्वारा वर्नाकुलर, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट भी लगाया गया था, जो भारतीय समाचार पत्रों पर क्या था, एक कठोर प्रतिबंध था। ठीक है, लॉर्ड लिटन से एक और चीज याद रखिएगा कि लॉर्ड लिटन ने भारतीय शस्त्र अधिनियम अठारह सौ अठहत्तर भी पारित किया था। इसके, इस अधिनियम के तहत शस्त्र रखने हेतु लाइसेंस को अनिवार्य कर दिया गया था। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि सत्याग्रह की प्रेरणा गांधी जी को किनसे मिली थी? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा option number A, Leo Tolstoy. Leo Tolstoy की अगर हम बात करते हैं तो लियो टॉलस्टॉय कौन थे? एक रूसी लेखक थे, रसिया के एक लेखक थे। ठीक है, और लियो टॉलस्टॉय से एक और चीज याद रखिएगा कि लियो टॉलस्टॉय ने बार एंड पीस नामक पुस्तक की एक रचना भी की है। बार एंड पीस, एग्जाम में पूछा जाता है कि बार एंड पीस नामक पुस्तक की रचनाकार कौन है, तो लियो टॉलस्टॉय ही थे। ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले के नाम से आप लोग भली भांति परिचित होंगे, ये गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे। डेविड थोरो की अगर हम बात करते हैं तो डेविड थोरो ने ही सविनय अवज्ञा आंदोलन के विचारों का प्रतिपादन किया था। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twelve. Question number twelve कह रहा है कि चापेकर बंधुओं का संबंध किस क्रांतिकारी समिति से था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हिंदू धर्म संघ से था। देखिए चापेकर बंधुओं की अगर हम बात करें तो दो भाई थे, एक का नाम था दामोदर हरि चापेकर और दूसरा का नाम था बालकृष्ण हरि चापेकर, और इन्हीं दोनों भाइयों को चापेकर बंधुओं कहा जाता था। ठीक है, चापेकर बंधुओं से एक और चीज याद रखिएगा कि चापेकर बंधुओं ने प्रथम क्रांतिकारी संगठन व्यापम मंडल की स्थापना की थी, व्यायाम मंडल की स्थापना किया था। ठीक है, फिर बाद में जाके ये चापेकर बंधुओं को फांसी दे दी गई थी। खैर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirteen. Question number thirteen है कि गांधी सेवा संघ की स्थापना से कौन नहीं जुड़े थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, Purushottam Thakur जो थे वो नहीं जुड़े थे। गांधी सेवा संघ की अगर बात करते हैं तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ तेईस में जमुना लाल बजाज की प्रेरणा से किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है कि किसने कहा था जब दुनिया में हम हर कहीं जीत रहे हैं तो ऐसे समय में हम एक कमबख्त बूढ़े के सामने कैसे झुक सकते हैं जो हमेशा से हमारा शत्रु रहा है। तो ये कहा था कौन? ये कहा था विंस्टन चर्चिल ने, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, विंस्टन चर्चिल की अगर हम बात करें तो विंस्टन चर्चिल कौन थे? प्रधानमंत्री थे इंग्लैंड के, और ये कब थे? द्वितीय विश्व युद्ध के समय ये इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे। विंस्टन चर्चिल से एक और चीज याद रखिएगा कि विंस्टन चर्चिल जो थे वो नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम प्रधानमंत्री थे। ठीक है, और ये कहा कब था विंस्टन चर्चिल ने? जब भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था उसी टाइम में वो गांधी जी के लिए ये बात कहा था विंस्टन चर्चिल। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब कब की गई थी? तो मुस्लिम लीग की स्थापना हुआ था 1906 में, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा 30 दिसंबर 1906, यानी ऑप्शन नंबर ए। देखिए मुस्लिम लीग की अगर स्थापना की बात करते हैं तो मुस्लिम लीग की स्थापना किसने किया था? आगा खां और नवाब सलीमुल्लाह खान ने किया था। ठीक है, अब मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष किसको बनाया गया था? तो आगा खां को ही मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष बनाया गया था। एक चीज और याद रखिएगा मुस्लिम लीग से जो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि मुस्लिम लीग ने अपना प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस कब मनाया था? तो अपना प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया था 16 अगस्त 1946 को। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है कि अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी मालवा का पठार स्थित है। देखिए अगर हम मालवा की पठार की बात करते हैं तो इसका जो विस्तार है वो पूर्व में है बेतवा नदी से, पश्चिम में कहाँ है अरावली तक, और उत्तर में यमुना मैदान से, और दक्षिण में विंध्याचल पर्वत तक इसका विस्तार है। क्लियर है? चलिए अगर हम और बात करते हैं इसके बारे में तो जो बेतवा नदी है, पार्वती, काली सिंध, चंबल, माही, ये सारे जितने भी हैं वो इसी क्षेत्र से निकलने वाली प्रमुख नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि इनमें से किस ग्रह का घूर्णन काल सबसे अधिक है? तो शुक्र ग्रह का सबसे ज्यादा घूर्णन काल है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। शुक्र की अगर घूर्णन काल की बात करें तो लगभग 243 दिन होता है। बुध की अगर बात करें तो ये अंठावन से उनसठ दिन होता है। अगर पृथ्वी के घूर्णन काल की बात करें तो ये 24 घंटा का अप्रॉक्स होता है, 23 घंटा छप्पन मिनट। और अगर वरुण के घूर्णन काल की बात करें तो ये होता है 16 घंटा 7 मिनट। ठीक है, तो सबसे अधिक किसका हो गया? शुक्र का 243 दिन का होता है। ठीक है, शुक्र से एक और चीज याद रखिएगा कि शुक्र ग्रह को चमकीला ग्रह भी कहा जाता है, सांझ का तारा, भोर का तारा, ये सब नाम से किसको जाना जाता है? शुक्र को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि मकर रेखा पर इनमें से कौन सा देश अवस्थित नहीं है? तो मकर रेखा पर यूनाइटेड किंगडम अवस्थित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए मकर रेखा की अगर बात करते हैं तो आप लोग इससे भलीभांति परिचित होंगे कि साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को ही क्या बोला जाता है? मकर रेखा बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि किस भूकंपीय तरंग को अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पी तरंग को ही हम लोग क्या कहते हैं? अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा question number twenty. Question number twenty कह रहा है कि निम्न विद्या विद्वानों में से किसने सुझाव दिया था कि पृथ्वी की उत्पत्ति गैस और धूल कणों से हुई है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ओ सीमेंट। इनका नाम था पूरा ऑटोसिमड, ऑटोस्मिड जिसको आप बोल सकते हैं ऑटोस्मिड, ठीक है। इन्होंने ही सुझाव दिया था कि पृथ्वी की उत्पत्ति गैस और धूल कणों से हुई है। और ये थे कौन? ये एक रूस के वैज्ञानिक थे, रूसी वैज्ञानिक थे। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा question number twenty one. Question number twenty one कह रहा है कि बलुआ पत्थर का रूपांतरित सेल है। तो बलुआ पत्थर का जो रूपांतरित सेल है वो है क्वार्टजाइट। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बलुआ पत्थर की बात करें तो ये जो बलुआ पत्थर होता है वो अवसादी चट्टान का एक उदाहरण होता है। और आगरा का किला, दिल्ली का लाल किला, ये सब जो है वो बलुआ पत्थर से ही निर्मित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty two. Question number twenty two कह रहा है कि साढ़े तेईस डिग्री से लेकर साढ़े छियासठ डिग्री अक्षांश तक दोनों गोलार्धों में फैले कटिबंध को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं। देखिए, और इसीलिए साढ़े तेईस डिग्री से लेकर जो साढ़े छियालीस डिग्री अक्षांश है इसमें क्या होता है कि सूर्य की जो किरणें होती है वो ना तो सीधी पड़ती है और ना ही तिरछी पड़ती है, मतलब ना ज़्यादा सीधा और ना ज़्यादा तिरछा। इसीलिए इसमें ना तो ज़्यादा गर्मी पड़ता है और ना ही ज़्यादा ठंड पड़ता है। इसीलिए ये मानव को रहने के लिए सबसे उपयुक्त कटिबंध है। ठीक है, अगर हम बात साढ़े तेईस डिग्री से कम की बात कर लेते हैं, मतलब साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा से साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा के बीच का क्षेत्र क्या होता है? उष्ण कटिबंध कहलाता है, मतलब जीरो डिग्री से साढ़े तेईस डिग्री। और साढ़े छियासठ डिग्री से नब्बे डिग्री अक्षांश तक जो होता है वो शीत कटिबंध कहलाता है, मतलब वहां जो होगा वो बहुत ज़्यादा ठंडा होता है क्योंकि वहां सूरज की किरणें जो होती है वो नहीं पहुंच पाती है। अब है अगला क्वेश्चन जो कि हमारा question number twenty three. Question number twenty three कह रहा है कि एशिया महादेश का सबसे छोटा सा देश कौन है? तो एशिया महादेश का सबसे छोटा देश है मालदीव। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर हम मालदीव की राजधानी की बात करें तो मालदीव की राजधानी है माले। म्यांमार की राजधानी की बात करें तो म्यांमार की राजधानी है नेपैताब। भूटान की राजधानी है थिम्पू और नेपाल की राजधानी है काठमांडू। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number twenty four. Question number twenty four कह रहा है होन्सु क्या है? तो होन्सु जो है वो द्वीप है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और ये होन्सु की अगर हम बात करें तो होन्सु से याद रखिएगा ये जापान का सबसे बड़ा द्वीप है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty five. Question number twenty five कह रहा है कि डॉगर बैंक किसके लिए प्रसिद्ध है? तो डॉगर बैंक जो है वो मत्स्य उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, डॉगर बैंक है कहाँ? उत्तरी सागर में ये स्थित है। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number twenty six. Question number twenty six है पटकाई ब्रूम श्रेणी भारत के किस राज्य से जुड़ा हुआ है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Arunachal Pradesh से ये जुड़ा हुआ है। देखिए हिमालय पर्वत के पूर्वी पहाड़ियों और पर्वत श्रेणियों के उत्तर में पटकाई ब्रूम, नागा पहाड़ियों, मणिपुर पहाड़ियों और दक्षिण में मिजो या लुसाई पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। ठीक है, पटकाई ब्रूम पर्वत श्रेणी की बात करें तो ये बलुआ पत्थर चट्टानों से निर्मित होता है। ठीक है, और ये जो पर्वत श्रेणी है यही भारत और म्यांमार के बीच सीमा पर स्थित है।
अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है कि निम्नांकित में से कौन सुमेलित नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संथाल जो है वो छत्तीसगढ़ का जनजाति नहीं है, ये संथाल जो है वो झारखंड राज्य में एक पाए जाने वाली अनुसूचित जनजाति है। ठीक है, तो संथाल का संबंध छत्तीसगढ़ से नहीं झारखंड से है। ठीक है, भील की बात करते हैं तो गुजरात सही है, जौनसारी उत्तराखंड भी सही है, खासी मेघालय भी सही है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है कि सब्जियां किस तरह की फसल हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा जायद फसल। देखिए अब यहाँ पे थोड़ा सा समझ लीजिए कि जायद, खरीफ और रबी होते क्या है। अगर हम जायद की बात करते हैं तो वैसे फसल जो अप्रैल मई में बोए जाते हैं, ठीक है, अप्रैल मई में बोए जाते हैं और जून जुलाई में काट लिए जाते हैं, उसको बोला जाता है जायद फसल। अगर हम बात खरीफ फसल की करते हैं तो खरीफ फसल की बुआई होती है जून जुलाई में और इसे काट लिया जाता है अक्टूबर नवंबर में। ठीक है, जय अगर रबी फसल की बात करते हैं तो रबी फसल की बुआई जो होती है वो अक्टूबर नवंबर में होती है और इसको काट लिया जाता है मार्च अप्रैल में। तो ये तीनों याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है कि दक्षिणी भारत में उच्च कृषि उत्पादकता का क्षेत्र पाया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तमिलनाडु तट पर पाया जाता है। देखिए अगर हम बात तमिलनाडु तट की करते हैं तो तमिलनाडु तट पर सबसे ज़्यादा नारियल, रबर, गन्ना, कहवा ये सब की फसलें उपजाई जाती है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर 30 कह रहा है कि किस अधिनियम के द्वारा भारत का शासन ब्रिटेन की संसद को दे दिया गया। तो इसका जो सही आंसर है वो अठारह सौ अट्ठावन का भारतीय शासन अधिनियम है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए अठारह सौ अट्ठावन का जो भारत शासन अधिनियम था इसी के तहत भारत, ये देखिए हुआ क्या था कि अठारह सौ सत्तावन में सिपाही विद्रोह हुआ था, ठीक है, और उसके बाद जस्ट बाद अठारह सौ अंठावन का ये भारत शासन अधिनियम लागू हुआ था। तो अठारह सौ अंठावन के भारत शासन अधिनियम के तहत जो भारत का शासन था वो कंपनी से लेकर किसके हाथ में दे दिया गया था, ब्रिटिश क्राउन के हाथ में सौंप दिया गया था। ठीक है, और इसी अधिनियम के तहत ब्रिटेन में भारत परिषद और भारत सचिव के पद का गठन किया गया था। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 31। क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है कि भारत के क्रम से, भारत में क्रम से तीसरे राष्ट्रपति कौन थे। तो देखिए पहले राष्ट्रपति कौन थे, राजेंद्र प्रसाद। दूसरे राष्ट्रपति कौन थे, एस राधाकृष्णन। और तीसरे की अगर हम बात करते हैं तो तीसरे राष्ट्रपति थे जाकिर हुसैन। ठीक है, जाकिर हुसैन से याद रखिएगा कि ये भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे और इनकी मृत्यु पद पर रहते हुए ही हो गई थी। ठीक है, इनका कार्यकाल 1967 से लेकर 1969 तक था। ठीक है, और उसके बाद फिर चौथे हो गए बीबी गिरी और पांचवें फिर हो गए फर्रुखुद्दीन अली अहमद। एम हिदायतुल्लाह की बात करते हैं तो ये कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में 1969 में कार्य किए थे। ठीक है, जब जाकिर हुसैन मरे थे उसके बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 32। क्वेश्चन नंबर 32 कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रपति की क्षमादान संबंधी अनुच्छेद है। तो भारतीय राष्ट्रपति का क्षमादान अनुच्छेद कौन सा है, अनुच्छेद 72, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए अनुच्छेद 72 के तहत ही न्यायिक शक्ति है राष्ट्रपति को, जिसके तहत अपराध के लिए दोषी करार दिए गए व्यक्ति को राष्ट्रपति क्षमा अर्थात दंडादेश का निलंबन, प्राणदंड स्थगन, परिहार, लघुकरण और माफी प्रदान कर सकता है। राज्यपाल को भी क्षमा करने का शक्ति है। किस कौन से अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 161 के तहत राज्यपाल को भी क्षमादान की शक्ति है, लेकिन राज्यपाल जो है वो मृत्युदंड को क्षमा नहीं कर सकता है। और इसमें क्षमा से एक और चीज याद रखिएगा कि कोई भी आदमी अगर अप-, अपना क्षमा याचिका लेके अगर राष्ट्रपति के पास जाता है, राष्ट्रपति अगर उस क्षमा याचिका को एक बार खारिज कर देता है तो वो आदमी दोबारा उसके लिए अप्लाई नहीं कर सकता, क्षमा याचिका दोबारा वो नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है कि भारत संविधान संशोधन से संबंधित अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ कितने प्रकार के संविधान संशोधन करता है। ठीक है, तो संविधान में जो संशोधन होता है वो तीन प्रकार से होता है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए सब पहले बात कर लेते हैं संविधान संशोधन की। तो संविधान संशोधन का जो वर्णन है वो भाग बीस में है, ठीक है, और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में है। ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत ही संविधान संशोधन, संशोधन का प्रावधान है और इसको दक्षिण अफ्रीका यानी साउथ अफ्रीका से लिया गया है। और संविधान में जो संशोधन है वो तीन तरह से हो सकता है। पहला तो है साधारण बहुमत के द्वारा, दूसरा विशेष बहुमत के द्वारा और तीसरा है विशेष बहुमत तथा कम से कम आधे राज्यों का समर्थन के साथ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि अनुच्छेद दो सौ छप्पन संबंधित है। तो अनुच्छेद जो दो सौ छप्पन संबंधित है वो राज्यों तथा संघ की जिम्मेवारियां से है, जिम्मेदारियां से है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए अनुच्छेद दो सौ छप्पन के अनुसार राज्य की कार्यपालिका शक्तियां इस तरह से प्रयोग में लाई जानी चाहिए कि संसद द्वारा पारित विधियों का पालन हो सके। ठीक है, अनुच्छेद दो सौ छप्पन से लेके दो सौ तिरसठ तक में केंद्र और राज्यों के बीच प्रशासनिक संबंधों की चर्चा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है कि राष्ट्रीय आपातकाल से संबंधित अनुच्छेद कौन है। तो राष्ट्रीय आपातकाल से संबंधित अनुच्छेद है वो है तीन सौ बावन। देखिए हमारे संविधान में तीन प्रकार के आपातकाल का वर्णन किया गया है, एक है तीन सौ बावन, एक है तीन सौ छप्पन और एक है तीन सौ साठ। तीन सौ बावन है राष्ट्रीय आपातकाल, तीन सौ छप्पन है राज्य में राष्ट्रपति शासन और तीन सौ साठ है वित्तीय आपातकाल जो अमेरिका से लिया गया है और अभी तक वित्तीय आपातकाल एक बार भी नहीं लगा है हमारे कंट्री में। देखिए अगर हम बात राष्ट्रीय आपातकाल की करते हैं तो ये कब लगता है? जब विदेशी आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह की स्थिति होती है तब यह राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाता है। राष्ट्रीय आपातकाल से एक चीज याद रखिएगा कि जब राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी जाएगी तो उसके पश्चात तीस दिनों के अंदर, मतलब एक महीना के अंदर उसे संसद से संसद से पारित किया जाना अनिवार्य है। ठीक है, एक चीज और याद रखिएगा कि अनुच्छेद तीन सौ अंठावन, ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ अंठावन ये कहता है कि जब हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति की घोषणा हो जाएगी, मतलब राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी जाएगी, तो घोषणा करते के साथ ही अनुच्छेद उन्नीस का निलंबन हो जाएगा। ठीक है, एक और आर्टिकल याद रखिएगा, अनुच्छेद 359। 359 ये कहता है कि राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 को छोड़कर अन्य मूल अधिकारों का निलंबित होता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि राष्ट्रीय आपातकाल के समय कौन सा मौलिक अधिकार का निलंबन नहीं किया जाता है, तो यही है अनुच्छेद 20 और 21। ठीक है, अनुच्छेद 20 ये कहता है कि आदमी को जब जिस टाइम सजा किया होगा उसी टाइम का उसको सजा मिलेगा और खुद के प्रति न्यायालय में जाने के लिए बाध्य नहीं है। अनुच्छेद 21 जो कहता है वो क्या है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का स्वतंत्रता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन नंबर 36 कह रहा है कि संसद में प्रस्तुत विधेयक की कुल कितनी श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 या ऑप्शन नंबर बी, यानी 3 श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 37। क्वेश्चन नंबर 37 कह रहा है कि किस आयोग ने अस्थायी अंतर्राज्यीय परिषद, जो अंतर सरकारी परिषद के नाम से जानी जाती है, की स्थापना का समर्थन किया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सरकारिया आयोग, यानी ऑप्शन नंबर बी। सरकारिया आयोग का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में, और ये फिर जाके उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में अपना रिपोर्ट सौंपा था। इसका रिपोर्ट था क्या जी? केंद्र राज्य संबंध पर। ठीक है, अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना किसके तहत? अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के तहत किया गया है। ठीक है, अब पहली बार अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कब की गई थी? 1990 में। ठीक है, और एक चीज और याद रखिएगा अंतर्राज्यीय परिषद से कि अंतर्राज्यीय परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो कौन होता है? प्रधानमंत्री होते हैं। ठीक है, जो प्रधानमंत्री होंगे वो अंतर्राज्यीय परिषद के अध्यक्ष होंगे, और उसके सदस्य कौन कौन होंगे? प्रधानमंत्री एक होगा, प्रधानमंत्री द्वारा मनोनीत कोई भी छह कैबिनेट मंत्री होंगे, उसके बाद सभी राज्यों और सभी संघ क्षेत्रों के मुख्यमंत्री तथा संघ राज्य क्षेत्र के प्रशासक, ये इतने सब कोई क्या होंगे? अंतर्राज्यीय परिषद के सदस्य होंगे, और अध्यक्ष होगा प्रधानमंत्री। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन नंबर 38 कह रहा है कि नव नालंदा महाविहार की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी एक स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नव नालंदा महाविहार से याद रखिएगा कि इसको डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है। ठीक है, क्या? डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी। ठीक है, नव नालंदा महावीर की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में किसके द्वारा? जगदीश कश्यप के द्वारा की गई थी। ठीक है, तो ये भी नाम भी याद रखिएगा, जगदीश कश्यप। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 कह रहा है कि राष्ट्रीय संग्रहालय किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो ये संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत आएगा, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय संग्रहालय की अगर बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की गई है, कहाँ? नई दिल्ली में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 कह रहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा सीआरआर में वृद्धि से, देखिए सबसे पहले तो समझ लीजिए कि सीआरआर है क्या। तो सीआरआर को हम लोग बोलते हैं कैश रिजर्व रेशियो। ठीक है, क्या बोलते हैं? Cash reserve ratio. Cash reserve ratio होता क्या है कैश रिजर्व रेशियो का मतलब होता है कि प्रत्येक बैंक को अपने कुल नकद जमा का कुछ एक निश्चित अमाउंट जो होता है वो आरबीआई के पास जमा रखना होता है, उसी को हम लोग बोलते हैं कैश रिजर्व रेशियो। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा अगर सीआरआर में वृद्धि किया जाता है तो इसका मतलब होगा अर्थव्यवस्था में मौजूद तरलता में कमी आती है, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है कि समावेशी वृद्धि के लिए आवश्यक है। तो समावेशी वृद्धि के लिए क्या आवश्यक है? ऑप्शन नंबर डी, मतलब अधोसंरचनात्मक सुविधाओं का विकास भी, कृषि का पुनरुद्धार और शिक्षा एवं स्वास्थ्य जैसी सामाजिक सेवाओं की आधिकारिक उपलब्धता, ये तीनों आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, महालनोबिस मॉडल पे ये आधारित थी। ठीक है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना की बात करते हैं तो इसका कार्यकाल था 1956 से लेकर 1961, पहला का था 1951 से लेकर 1956, जो कि किस पे, हेराल्ड मॉडल, मतलब हेराल्ड डोमर मॉडल पे आधारित था पहला। और ये दूसरी की बात करता है तो दूसरे जो था वो महालनोबिस मॉडल पे आधारित था। ठीक है, अगर हम दूसरी पंचवर्षीय योजना की बात करते हैं तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत औद्योगिकरण को बढ़ावा दिया गया था। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है कि इनमें से कौन सबसे नीचे क्रम में स्थिति है। तो ये देखिए रैंक दिया हुआ है, ग्रुप कैप्टन, फ्लाइट लेफ्टिनेंट, ये सारा। तो इसको आपको ये बताना है कि सबसे निचला रैंक कौन है। तो इसमें जो सबसे निचला रैंक है वो है फ्लाइट ऑफिसर। देखिए अगर हम वायुसेना में अधिकारियों का क्रम की बात करते हैं तो सबसे पहले होता है एयर चीफ मार्शल, उसके बाद एयर मार्शल, फिर air vice marshal, air commander, group captain, wing commander, squadron leader, flight lieutenant, flying officer और फिर आता है फ्लाइट ऑफिसर। तो फ्लाइट ऑफिसर जो होगा वो सबसे नीचे होगा, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि इनमें से कौन सा देश का एकमात्र त्रिसेना प्रशिक्षित प्रतिष्ठान है। तो रक्षा प्रबंधन कॉलेज जो है वो त्रिसेना प्रशिक्षण प्रतिष्ठान है, मतलब यहाँ तीनों भाग ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड किस प्रकार की कंपनी है। तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड जो है वो महारत्न कंपनी है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, देखिए पहले महारत्न कंपनियां 8 थी, फिर 2019 में दो महारत्न कंपनियों में ऐड कर लिया गया, एक है एचपीसीएल मतलब हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड और एक है पीजीसीआईएल मतलब power grid corporation of India limited. तो अभी फिलहाल महारत्न कंपनियों की संख्या हो गई 10। ठीक है, अब बात अगर कर लेते हैं कि महारत्न कंपनियां कहते किसको हैं, तो वैसी कंपनियां जिसकी औसत वार्षिक व्यवसाय पिछले 3 वर्षों में 25,000 करोड़ रुपए से अधिक तथा औसत वार्षिक निवल मूल पिछले 3 वर्षों में 15,000 करोड़ रुपए से अधिक होगा, तो वैसे कंपनियों को हम लोग क्या बोलेंगे, महारत्न कंपनी कहेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि गांधीवादी अर्थव्यवस्था के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा, देखिए वो अहिंसा पर आधारित अर्थव्यवस्था पर बल देते थे, तो ये सही है। केंद्रीकरण शोषण और असमानता को जन्म देता है, अतः अहिंसक अहिंसक सामाजिक संरचना केंद्रीकरण विरोधी है, ये भी सही है। वो भारत में मशीनीकरण के पक्षधर नहीं थे, ये भी सही है। वो अमेरिका में मशीनीकरण के पक्षधर नहीं थे, ये बिल्कुल गलत है। ठीक है, गांधी जी से एक और चीज याद रखिएगा कि जो गांधी जी जो थे वो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के भी खिलाफ थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है कि तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने कौन से हैं? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नवंबर दिसंबर, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए अगर हम बात 15 सितंबर को जब सूर्य भूमध्य रेखा के पास होता है तब भारतीय ग्रीष्मकालीन मानसून लौटता है और इसे क्या बोलते हैं, लौटता हुआ मानसून भी कहते हैं। ठीक है, और इसी मानसून से दिसंबर और जनवरी में आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में वर्षा होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक में, मतलब जो आरआरबी है, रीजनल रूरल बैंक जिसको बोला जाता है, रीजनल रूरल बैंक में भारत सरकार, राज्य सरकार और प्रायोजिक बैंक पर, मतलब जो स्पॉन्सर्ड व्यापारिक बैंक होते हैं उनकी पूंजी का अनुपात क्या है। मतलब कहने का मतलब है कि जो भी ग्रामीण बैंक आप सुने होंगे, बिहार में अगर हैं तो बिहार में आप ग्रामीण बैंक सुने होंगे, मगध ग्रामीण बिहार बैंक, ठीक है, मगध ग्रामीण बैंक। तो मगध ग्रामीण जो बैंक है उसमें किसका कितना परसेंट शेयर है ये समझ लीजिए। मगध ग्रामीण बैंक से ये समझ लीजिए कि मगध ग्रामीण बैंक का जो प्रायोजक व्यापारिक बैंक है, मतलब स्पॉन्सर्ड बैंक है, वो तो है पंजाब नेशनल बैंक। ठीक है, तो मतलब कहने का मतलब है कि जो इसका 50% जो हिस्सा होगा वो केंद्र सरकार देगी आरआरबी का। मतलब अगर कैपिटल उसका 1 करोड़ है तो उसका 50% जो हिस्सा है वो केंद्र सरकार देगी, 15% देगा बिहार सरकार और 35% देगा उसका स्पॉन्सर्ड बैंक। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि मिशन इंद्रधनुष का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य था बच्चों में टीकाकरण। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और ये लागू कब किया गया था? ये भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा 2014 में 25 दिसंबर 2014 को लागू किया गया था। और इस अभियान में था क्या? 7 रोगों के खिलाफ टीकाकरण था, मतलब 7 रोग थे उनके खिलाफ टीकाकरण किया जाएगा, जैसे कि हेपेटाइटिस बी था, टेटनस था, खसरा था, ऐसे ऐसे 7 बीमारियां थी जिनके खिलाफ टीकाकरण का उद्देश्य रखा गया था मिशन इंद्रधनुष में। लेकिन अब इस 7 उद्देश्य जो बीमारियां हैं उसको बढ़ा के अब 12 कर दिया गया है, मतलब 12 बीमारियों का अब टीकाकरण लगता है मिशन इंद्रधनुष के तहत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि मेक इन इंडिया कार्यक्रम का शुभारंभ किस वर्ष किया गया था? तो मेक इन इंडिया का किया गया 25 सितंबर 2014 को, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य है भारत को आत्मनिर्भर भारत बनाना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है कि जीपीएस की सहायता से संबंधित मार्ग निर्देशन प्रणाली क्या कहलाता है? तो ये क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर ए सही होगा आंसर, गगन। ठीक है, देखिए गगन के नाम में ही इसका आंसर छुपा हुआ है। गगन का अगर फुल फॉर्म आप लोगों को पता होगा तो गगन होता है जीपीएस एडेड जियो augmented navigation, ये इसका फुल फॉर्म होता है। क्या? GPS aided geo augmented navigation, ठीक है। और अगर हम गगन की बात करते हैं तो ये एक जॉइंट वेंचर है, दो लोगों ने इसे मिलकर बनाया है, मतलब दो कंपनियों ने, एक है इसरो और दूसरा airport authority of India double A I, ठीक है। ये दोनों का एक जॉइंट वेंचर है ये गगन। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 52, गैसियन पद्धति में, मतलब जो हमारा सीजीएस पद्धति होता है उसमें लंबाई को किसमें मापा जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा सेंटीमीटर, यानी ऑप्शन नंबर बी। देखिए तीन होता है, एक होता है सीजीएस, एक होता है एसआई और एक होता है एफपीएस, ठीक है। तो सीजीएस की अगर हम बात करते हैं तो सीजीएस पद्धति में द्रव्यमान को ग्राम में, समय को सेकंड में और लंबाई को सेंटीमीटर में मापा जाता है। अगर हम एसआई यूनिट की बात करते हैं तो एसआई यूनिट में लंबाई को मीटर में, द्रव्यमान, द्रव्यमान को मात्रा किलोग्राम में और समय को सेकंड में। अगर हम एफपीएस की बात करते हैं तो एफपीएस में लंबाई को फुट में, द्रव्यमान को पाउंड में और समय को सेकंड में मापते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि पदार्थ की मात्रा का मूल मात्रक क्या है? तो पदार्थ की मात्रा का मूल मात्रक होता है मोल, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। एक मोल बराबर आप लोगों को पता ही होगा कि six point zero two into ten to the power twenty three होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा पोटेशियम, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए पोटेशियम जो होता है वो हृदय की धड़कन के साथ साथ नाड़ी संस्थान के कार्यों को संचालित करता है। अब पोटेशियम हमें मिलता कहाँ से है? मांस, मछली, सब्जियां, फल और अनाज, ये सारे चीज़ें मुझे पोटेशियम मिलता है बॉडी को, ठीक है। अगर हम बात सोडियम की करते हैं तो सोडियम रक्तदाब नियंत्रित करने में सहायता देता है। अगर हम बात लोहा की करते हैं तो लोहा के कारण ही रक्त में हेमोग्लोबिन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि फोटोग्राफी में अस्थायीकरण के रूप में प्रयोग होने वाला रसायन कौन है? तो इसका जो सही आंसर है वो है सोडियम थायोसल्फेट, यानी ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। सोडियम थायोसल्फेट के अगर फॉर्मूले की बात करते हैं तो होता है N A two S two O three, ठीक है। और सोडियम थायोसल्फेट के कारण ही फोटोग्राफी में निगेटिव और पॉजिटिव का अस्थायीकरण होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि कम दूरी का पूर्वानुमान लगाने के लिए किस उपग्रह का उपयोग किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, भूस्थिर भूस्थिर उपग्रह का उपयोग किया जाता है। भूस्थिर उपग्रह की परिक्रमण अवधि कितना होता है? 24 घंटा होता है, ठीक है। और ये उपग्रह पृथ्वी की सतह से 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित होता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि निम्नलिखित में से मनुष्य के शरीर में कौन सी ग्रंथि बानी हीन होती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अंतःस्रावी ग्रंथि। देखिए अंतःस्रावी ग्रंथि और बाह्यस्रावी ग्रंथि होता है। तो अंतःस्रावी ग्रंथि जो होता है वो हार्मोन का स्राव करता है और बाह्यस्रावी ग्रंथि जो होगा वो एंजाइम का स्रावन करेगी, ठीक है। और मनुष्य, अगर हम अपने मानव शरीर की बात करते हैं तो मानव शरीर में जो अग्नाशय होता है वो क्या होता है? वो बाह्यस्रावी और अंतःस्रावी दोनों ग्रंथि के रूप में कार्य करता है, ठीक है। अब अगर हम मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि की बात करें तो वो क्या होता है? वो क्या होता है? मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत होता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है कि बल आघूर्ण का उदाहरण है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आटा पीसने की चक्की में हत्थे की किली से दूर होकर। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो बल आघूर्ण का उदाहरण हो जाएगा। बल आघूर्ण की अगर हम बात करते हैं तो किसी वस्तु को अपने अक्ष के प्रति घूर्णन कराने वाले राशि को ही हम लोग क्या बोलते हैं, बल बल आघूर्ण कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि वृत्ताकार छल्ला एम द्रव्यमान और आर त्रिज्या का जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण को अगर हम लोग क्या बोलते हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोलते हैं, ठीक है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया द्रव्यमान केंद्र के अक्ष के आधारित क्या होगा, तो वृत्ताकार छल्ला का क्या होगा, अगर पहले तो हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया को किस चीज से डिनोट करते हैं, आई से डिनोट करते हैं, और आई इक्वल टू क्या होगा, एम आर स्क्वायर होगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 क्या कह रहा है कि अनुदैर्ध्य प्रतिबल और अनुदैर्ध्य विकृति के अनुपात को क्या कहते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, यंग प्रस्तांक गुणांक, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है कि सरल आवर्त गति करते हुए किसी कण के द्वारा एक सेकंड में पूरे किए गए दोलनों की संख्या को क्या कहते हैं, तो क्या आवृत्ति कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात यहीं पे आयाम की कर लेते हैं तो कण के द्वारा अपनी समय व्यवस्था में अधिकतम विस्थापन को क्या बोलते हैं, आयाम बोलते हैं। अगर हम बात आवर्तकाल की कर लेते हैं तो आवर्तकाल किसको बोलते हैं, किसी तरंग के द्वारा एक तरंग दैर्ध्य की दूरी तय करने में लगे समय को हम लोग क्या बोलते हैं, आवर्तकाल बोलते हैं। अगर हम बात तरंग दैर्ध्य की कर लेते हैं तो जब कोई तरंग कंपन या दोलन करता है तो एक दोलन या कंपन में कण के द्वारा तय की गई दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, तरंग दैर्ध्य कहते हैं, यानी वेवलेंथ कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 62। 62 कह रहा है कि Zn का परमाणु क्रमांक कितना होता है, तो Zn का परमाणु क्रमांक कितना होगा, 30 होगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। 28 किसका होता है, 28 होता है निकल का। अगर हम 29 बात करते हैं तो 29 होता है कॉपर का, और 31 किसका होता है, गैलेनियम का। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है कि विद्युत रासायनिक श्रेणी में इनमें से इलेक्ट्रॉन विभव किसका होता है, तो ये लिथियम का होता है। तो ऑप्शन नंबर ये जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64। 64 कह रहा है कि यूरिया में नाइट्रोजन किस रूप में पाया जाता है, तो यूरिया में जो नाइट्रोजन होता है वो एमाइड के रूप में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ये जो होगा वो आपका सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात यूरिया की करते हैं तो यूरिया का रासायनिक सूत्र जो होता है वो होता है N H two C O N H two, ठीक है। और यूरिया में नाइट्रोजन कितना, अप्रॉक्स 46 से 47% पाया जाता है नाइट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है कि यूरेनियम का रंग कैसा होता है, तो यूरेनियम का रंग कैसा होता है, सफेद होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। अगर हम बात यूरेनियम की करते हैं तो यूरेनियम का उपयोग किसमें होता है, परमाणु ऊर्जा के उत्पादन में होता है। यूरेनियम से याद रखिएगा कि इसके कुछ प्रमुख समस्थानिक हैं, एक है यू टू थर्टी फाइव और एक है यू टू थर्टी एट. क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है कि निम्न में से किस फल में लौह प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, तो सबसे ज्यादा करौंदा में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। करौंदा क्या होता है, एक झाड़ू नुमा टाइप का पौधा होता है, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा question number 67। Question number 67 कह रहा है कि इनमें से आसवन विधि द्वारा किसका शोधन नहीं किया जा सकता है? तो आसवन विधि के द्वारा सल्फर का शोधन नहीं किया जा सकता, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए वैसा धातु जिनका क्वथनांक कम होगा उसका शोधन आसवन विधि से किया जा सकता है, लेकिन जिसका गलनांक कम होगा उसका जो शोधन है वो द्रव गलन परिकरण विधि द्वारा किया जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है कि ग्रेफीन क्या है? तो ये कार्बन का एक अपरूप है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ग्रेफीन किससे प्राप्त होता है? ये ग्रेफाइट से हमें मिलता है। ग्रेफीन से एक और चीज याद रखिएगा कि ग्रेफीन, ग्रेफीन से हम लोग कागज से भी पतली सीट बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 कह रहा है कि काला सोना किसे कहते हैं? तो काला सोना पोटेशियम को, पेट्रोलियम को कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। पेट्रोलियम से याद रखिएगा ये फॉसिल फ्यूल है, मतलब जीवाश्म ईंधन है, और पेट्रोलियम को रॉक ऑयल भी कहा जाता है, रॉक ऑयल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है कि मानव का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मानव का वैज्ञानिक नाम आप लोग सबको पता होगा कि होमो सेपियंस है। ठीक है, मानव के देखिए वैज्ञानिक नाम जो होता है वो दुई पद्धति नाम है। पहला नाम जो होता है वो वंश का नाम होता है और उसके बाद एक जाति का नाम होता है। ठीक है, तो जीवों के जो द्विनाम पद्धति हैं उनके जनक कौन है, उनको किसने प्रचलित किया है? तो कैरोलस लीनियस के द्वारा प्रचलित किया गया था। बॉस इंडिकस की अगर हम बात करते हैं तो बॉस इंडिकस गाय का वैज्ञानिक नाम है। ठीक है, और पाइसम से सेटाइबम की अगर हम बात करते हैं तो ये मटर का वैज्ञानिक नाम है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 71। क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है कि मानव किडनी स्टोन में पाए जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कैल्शियम ऑक्सलेट, यानी ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, कैल्शियम ऑक्सलेट यानी इसका फॉर्मूला होगा C A C two O four. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 72। क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है कि रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं? तो रेशम कीट पालन को सेरीकल्चर कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात एपीकल्चर की करते हैं तो एपीकल्चर के अंतर्गत मधुमक्खी पालन होता है। हॉर्टिकल्चर की अगर बात करते हैं तो हॉर्टिकल्चर के अंतर्गत सब्जियों तथा फलों का उत्पादन होता है, का अध्ययन होता है, और फ्लोरिकल्चर जो होगा इसके अंतर्गत फूल की खेती का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि लाइकोपोडियम को किस रूप में प्रयोग किया जाता है? तो लाइकोपोडियम से को औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है कि पीएम मोदी ने हाल ही में किस देश में रुपे कार्ड लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो हाल ही में भूटान में लॉन्च किया, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व फोटोग्राफी दिवस 19 अगस्त को मनाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और सबसे पहले कब मनाया गया था? सबसे पहले 2009 में मनाया गया था। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे 18 अगस्त की कर लेते हैं तो 18 अगस्त को विश्व के स्वदेशी लोगों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। ठीक है, 15 अगस्त तो आप लोगों को पता ही है कि वो भारतीय स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि मोलस्का शब्द किसने दिया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा जोहन अस्टेनिन, यानी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, मोलस्का की अगर हम बात करते हैं तो ये दूसरा सबसे बड़ा जीवों का संघ है। ठीक है, अब मोलस्का संघ के अंतर्गत कौन से आते हैं? समुद्री जलीय जीव जंतु आते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 है, तालाब के जल से स्वतंत्र रूप से जीवित कोशिकाओं का पता किसने लगाया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ल्यूवेनहॉक ने लगाया था। ठीक है, ल्यूवेनहॉक से एक चीज याद रखिएगा कि ल्यूवेनहॉक को ही जीवाणु विज्ञान यानी बैक्टीरियोलॉजी का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है कि भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश का नाम था हीरालाल जे कानिया, यानी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, और इनसे एक चीज याद रखिएगा कि इनकी मृत्यु हो गई थी पद पर रहते भर में उन्नीस सौ इक्यावन में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 79। क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है कि दादर एंड नगर हवेली को किस संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संघ में जोड़ा गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा दसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकसठ के द्वारा जोड़ा गया था। और इससे पहले ये क्या था? पुर्तगालियों के अधीन था। फिर एक चीज और याद रखिएगा कि अभी रिसेंटली 2019 में एक विधेयक पारित कर दिया गया जिसमें कि दादर और नगर हवेली और दमन दीव केंद्र शासित प्रदेश दोनों को विलय कर दिया गया, मतलब दोनों को मिला दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि हाल ही में आईफा अवार्ड 2019 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है राजी को। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर बेस्ट एक्टर पूछता है, बेस्ट हीरो पूछेगा, तब मिला है रणवीर सिंह को। कौन से फिल्म के लिए? फिल्म पद्मावत के लिए। ठीक है, और बेस्ट अगर हीरोइनी एक्ट्रेस पूछेगा तब उसको मिला है आलिया भट्ट को। कौन से मूवी के लिए? यही राजी मूवी के लिए। क्लियर है? तो देखिए ये था अस्सी वीडियो। इसके बाद के जो 20 क्वेश्चंस जो हैं मैथ रीजनिंग के वो इसी pdf में आगे अटैच्ड हैं, उसके आंसर भी आगे अटैच्ड हैं, आप उसे सॉल्व कीजिएगा। अगर आपको कोई भी दिक्कत आता है तो आप व्हाट्सएप ग्रुप पे मैसेज कर सकते हैं कि हाँ ये प्रॉब्लम है, उसका सॉल्यूशन आपको दे दिया जाएगा। साथ ही साथ आप इस टेस्ट को अटेम्प्ट कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपका कितना मार्क्स आ रहा है। ठीक है, और कमेंट करके ये जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो हमारा कैसा लगा। अगर आपको वीडियो से कुछ भी सीखने के लिए मिल रहा है, अगर लग रहा है कि हाँ वीडियो से मुझे कुछ सीखने के लिए मिल रहा है, तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.